हेलो गाईस मेरे नाम है आनन्द और आप देखरें मिस्ट टेक्निकल रास्थान तो चलिए आपका ज्यादा समय बर्बार ना करते हुए अपने में सीधा में टॉपिक पर चलते हैं तो आज इस वीडियो में आपको कीबोर्ड की ऐसी सौर्ट कर की बताऊंगा जिसको अगर आपने सीख लिया तो आप भी एक कीबोर्ड एक्सपर्ट बन जाओगे तो चलिए शुरू करते हैं आज कि हमारी पहली सौर्ट कट की मैं आपको बता रहा हूं बैक स्पेस और डिलीट तो कई लोगों को कंफ्यूजन है कि बैक स्पेस और डिलीट जानों अलग-अलग काम जैसे मैंने अपना नाम टाइप किया कि अनंद अब आप जैसे तो बैक स्पेस से अपन क्या कर सकते हैं कोई वर्ड को पीछे से इस डिलीट कर सकते हैं जैसे अपने सिंगल वर्ड को पीछे से डिलीट कर सकते हैं ठीक है और यह था बैक स्पेस आप इससे कि कोई भी डिलीट का बटन है उससे क्या होगा उससे आप आगे से डिलीट कर सकते हो जैसे मैंने कर्सर को यह बीच में लिया है अब मैं आप डिलीट बटन प्रेस करूँगा तो यह आगे से डिलीट होगा यह आप देख सकते हो ठीक है यह बैक स्पेस और बैक स्पेस और डिलीट बट दिलिख क्रह новina करने के लिए कंट्रोल प्लस डिलीड़ बटन प्रेस करना हैo और इस से आपका एक साथ आप पूरे वर्ड को डिलीड करसी जैसे साहला भॉत लाईनैंने लिखी हुए है तो आपत्रोंस सब sowas ohoda % 15 तो वहना है करो गयदा टाइम गथफ है यह था आपना बैक स्पेस और कंट्रोल में और इसके साथ आपको इसमें मैंने आपको चार्ट तरह से डिलिट करना बता दिया ठीक है दूसरा ओप्सन मैं बता रहा हूं आपको जैसे अपने कई बार एक साथ अपने बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे ओपन किये हुए है जैसे मैं बता देता हूं यह फायर फॉक्स ओपन कर दिया मैंने आप देखें को मेरे ख्राउम फायर फॉक्स और यह वर्ड फायल तिन उपने तो इनको आपन को एक साथ अपन को किसी स्विच्च करना है जैसे अपन को क्रॉम से सीधा वर्ड पर जाना है तो उसके लिए आपन क्या करेंगे इसको से अपन को कंट्रोल प्लस टैब का बट जाके बटन आता है कीबोड में और उसको टल ऐसकर करेंगे तो यह कुछ इस तरह से सो करेंगे अपने को बड़ी दिस्पलय धिका यह काफी अच्छा भी लगता है और ज्यादा लोगों को पता विंडिय अगर अपने दू फ्रेंस के साथ करोगे उनके सामने आप भी chief कीबोर्ड एक्सपर्ट जैसा सो आप कर सकते हो यह आप देख सब्सक्राइब यह दो टिप्स थी अपने को स्विच करने के लिए ठीक है और तीस्ट आपस जैसे मैं बता देता हूँ आपको जैसे यह विंडो है ठीक है वही आपने को फर्स्ट टेफ पे जाना है या लस्ट पर जाना है ठीक है तो सीदह सिंपल से एक्ट्रोल फ्लस टैब कडाव्ल एक म totalmente सुछ्झ हैada अगर आपने दो टैब ओपन किया है तो वही वापत अल्ट प्लस टैब करोगे तो आप इस वाले भी क्रॉम में आ सकते हो ऐसे चैन्ज कर सकते हो आप इसमें मैं अगर आपको इनको बर प्लोज करना हो त їх टैब को तो आप एक एक इक क्यों करोगे तो इसको ज्याज़ा टाइम लगें। सिंपर सा आपको क्या करना है HEALT PLUS F4 दबाना है EFF PLUS F4 करोगी AUTOMATIC CUT हो गया पूरा ठीक है अब इसको VEGKE CUT करना है EFF法 यह bhi CUT हो गया अब यह अब बव当 इसको भी करना है EFF upgraded F4 यह आप देख वह सीव काने को बोलना आइसे करते हो आप DEELEED हो जाएगा. फिर से अल्ट प्लस F4 आप अपन को सट डाउन भी करना है अब यह डिस्प्ले है तो आपने सिंपल आल्ट जैसे डेक्स्टॉप पर पहुंचे उसके बाद फिर वापस अल्ट प्लस F4 करोगे आप सिंपल सा आप को सब कुझ हो जाएगे इसमें अब अड falando को जैसे को कोई प्लोग्राम खुले हुए ए ठीक हैको सीदा जाना और यह डिलीट करना है आपको तो आपको सिंपल सा मतलो शाटडाउन करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है अल्ट प्लस एफकूर प्लस एंटर चैन। प्लस एफकूर करोगे यह आ गया अपने विंडो सीद्रह से ओके जाए से इंडर अरड़़ा हुब करोगे आप तो आपका शिस्टम सř्ट रवाघाइनभ़ किर सकते हो ठीक है दूसरा विंडो ऑप्शन से विंडो बटन से आप अपने स्टार्ट मेनिव को ओपन कर सकते हो क्लिक करके रुको ज़रा सबर करो ये था बोला धक्का बुक्की नहीं करने का कि नेक्स अब नेक्स टिप कि तब आपने चलते हैं विंडो प्लस दी एक और की बताता हूं मैं आपको जैसे आपके ये एक साथ आपको बहुत सारे टैब खुले होगे जैसे मैं यह बताता तो एक या आप देख सकते हो, मेरे बहुत सारे ट्रेब खूले होगए, तृक्स है? यहाँ पे यहाँ पे एक साथ सब को minimize काहसे करना है? उसके लिए मैं बता रहा हूँ, आपको simple सा Windows प्लस डी का बटन दबा देना है कि आप देख दो आपन मेल डैक्स्टॉप पे आगे वापस क्रेस करेंगे वापस टैप खुल गए वापस विन्डू प्लस दी करेंगे वापस बंद जाएंगे हैना मज़दा अगर आपको वीडियो में मजा रहा है तो आप प्लीज इस विंडू में अपने सिस्टम में जो भी ऑफिस वाले प्रोग्राम है उनमें आप इन टिप्स को यूज कर सकते हो तो मैं ऑफिस की जिती भी टिप्स है वो सारी बताओ जैसे आपके प्रॉम बले वर्ड पेडर या एक्सल हो कोई भी ऑफिस का कोई भी सॉफ्ट्रेर आपक इसमें ओपन है तो उसके उपर आपके यह सारे टिप्स आपके काम आएंगे जो भी सॉटकर्स है वो सारे काम आएंगे जैसे अपने यहां पर आपना कोई प्रोग्राम टाइप किया हुआ है या फिक कुछ भी यह है ठीक है अब अब इसको सेव करना है तो उसको सब को सब को कहीं पर भी सेव कर सकते हो ठीक है दूसरा option आपको save as करना है save as क्या होता है save as यह होता है कि आपके अगर already file save है और आपने उसमें कुछ changes किया है और उसको आप वापस save करना चाहते हो ठीक है तो उसके लिए आपको क्या ज़रना होता है simple सा जैसे आपके बार अगर keyboard है save as यानि save की हुई फाइल को वापस save करना यह यहाँ पर आपन जाके करते हैं save इसको वापस नाम देके ठीक है तो इसमें मैं आपको बता रहा हूँ अगर आपको PC है PC में आपको simple सा F12 आप प्रेस करोगे तो आपका यह save as हो जाएगा ठीक है यह आप देख सकते हो इसमें ठीक है और laptop में आप नाम देके अपने program को स्याम को वापस save कर सकते है और laptop है तो आपको function जो function का button होता है आप देख सकते है अपने keyboard में अपने पेज फूल हो गया आपने को एक और नया पेज चाहिए या किसी नए पेज पर अपने वर्क करना चाहते हैं तो आपने को सेंपल सा क्या करना है control प्लस एंड दबाओ एंड दबाओ यह नई सीट ओपन हो भी अपनी ठीक है इसके बाद अपन फिर से next step पर चलते एक और मैं आपको एक और मैं आपको इसकी टिप बता देता हूँ एक्सल की जो आपके बहुत काम आएगी और जो आपको बहुत पसंद आएगी जैसे कई बार क्या होता है अपना कोई data होता है जो आपने ऐसे टाइप कर लेते हैं होंगे यह मुबाइल नंबर हो गए जैसे यह मैंने ऐसी सेंपल के लिए अब आप देख सकते हो यह इसके सेल के नीचे चला गया यह प्रॉपर अरेंज नहीं है ठीक है और आपको बाद बड़ी सीट है और आपको उसको आरेंज करना तो आप ऐसे एक को तो कब तक करोगे अपने सिस्टम में आपको क्या करना है पूरी जो भी आपकी सीट है उसमें आपको क्लिक करना है ठीक है उसके बाद कंट्रोल एक करोगे आप तो यह सलेक्ट हो जाएगा पूरा ठीक है अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसको अरेंज करना है, अरेंज क्या से करोगा है, आपको सिंपल सा क्या करना है, अपने लेप्टोप या पेसी के अंदर आपको कंट्रोल, अल्ट का ओप्षन दबाना है, उसके बाद एच ओ आई लिखना है, आई लिखो करी यह आपके अरेंज हो जाएगा, आप देख सकते हो, पीछे था यह अपने आप इसमें अरेंज हो गया, क्या प्रेस करना है, अल्ट प्लस हो आई, हो आई करते ही आपको आपको पता ही होग इसके क्लिक करोगे तो यहां पर नीचे आपके सम में टोटल बता देगा ठीक है दूसरा ओप्शन में बता देता हूं आपको यहां पर जाना है यहां पर जाके आपको सम पर क्लिक करना है क्लिक करके एंटर करोगे यह आपको टोटल बता दिया इसका बले किती बड़ी संक्य आपको माइनर करता और उससे हैं ये थी अपने एक्सल मेर्ण करसकते हैं अब चलते आयो यह अपना ब्राउजर की टिप जो आप को इसे क्रोम गूजर वगि hell आपकोई पन है तो उसमें आपको कैसे आप टिप यूज कर सकते हो व्यूजत है रिप इसको यूज़ करके आप बड़ी आसान इसे अपना वर्द को बड़ा है आसान बना सकते हो और अगर आपके उसे एक्प्रेंट के सामने अगर आप यह करोगे तो जरूर आपकी तारीफ करनेगे सबसे पहले अपनको नेव टैब ओपन करना है तो उसके लिए क्या करोगे आप कंट्रोल प्लस टी का बटन दबाना है आपको ठीक है यह आप देख सकतो नेव टैब ओपन गए आपनको यहाप पर क्लिक करनेग ज़रूर नहीं पड़ी कंट्रोल प्लस टी करेंगे तो यह एक को कट किया एक को उपन किया उसके बाद आपको अपनी गूगल की हिस्ट्री जो भी क्रॉम की इन हिस्ट्री है उसको क्लियर करना हो तो आपको क्या अगर तो यहां पे गए और फिर यहां पर जाकर जाकर वहां से डिलीट करते हो यहां पर जाकर यहां से डिलीट करते ह प्लस इफ प्लस डिलीट का बटन जैसे डिलीट का बटन दबाओ यह आपको इसमें इसमें इसको जैसे क्लिक करो के यह पूरी दिलीट हो जाएगी तीसरा अपने आप्शन बता रहा हूं मैं आपको इसमें करो सिब्च करें कर दो के स्रीए गलstar जैसे आप इंसकrice रिइन इंसक्र आतब क्षिर्वरल्ट को और पर यहां पर चारन करें आपको सिंपल। क्या करनें May का नौ श सिंफ्ट प्लस एन का खंट्रोल सीफ प्लस एं इससे आप इंकोंग्णिटो मोड को एकसेस कर सकते हूँ क्रॉम में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टिप पर चलते हैं इंकोग्निटो मोड हो गया इसके बाद है अपना एक और में बता देता हूं आपको जैसी डाउनलोड मेन्यू में जाना है बढ़ता है कई बार अपनको चेक करते हैं अपनके डाउनलोड में अपनको जाना हो तो यहां पर रखके जै यह आप ermॉन्स आप मेन्यू में आ गए अपन्ट है किया आप चुक्त कर सकते हो गिए फ्ल्सT और शूबूर्क्र ने या ंपना टैप कोई तिक इंपोडेंट एप था जिसको आपने को वापस लाना हो और जो अपने गलती से दिलीट कर दिया तो आपने को क्या करना है Ctrl Shift Plus T Ctrl Shift Plus T Ctrl Shift Plus T यहाँ जैसे करेंगे तो आपना जो लास्ट टैप खुला वा था ऑटमेटिक यहाँ पर सोग दिया आपना लास्ट डाउंलोड वाला था जो अपना डिलीट आ रहा था तो वह आपस आ गया है ऐसे आप कुछ भी मतलब इस में डाउंलोड में है कंट्रोल इसके लिए मैं कंट्रोल सिफ प्लस टी यह आपको जो भी लास्ट टैब होता है उसको वापस लिया आता है ठीक है कि पिर कंट्रोल अल्ट प्लस कि यहां पर अपन को करना है कंट्रोल अल्ट प्लस डिलिट बट्न पर प्रेस इससे क्या होता है जो भी अपने टैप्स फुले वे सारी एक साथ जैसे अपने कई बार क्या सिस्टम हेंग हो जाता एक और सब्सक्राइबिम्ण सब्सक्राइब रिर्ANGत Baptist ऐल वने फैर व दो सब्सक्राइब प्रेस के मेज mocनों मेंसे इसको अगर आपको ऐसी टिप्स के ऊपर और वीडियो चाहिए तो आप इस वीडियो को प्लिस लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर मैं को बताईए कि आपको हमारी ये टिप्स पसंद आ रही है तो आप कमेंट में में को जरूर उसके ऊपर कमेंट ल बढ़ूर बन जाओगे कि मैंने इसमें बहुत सारी टिप्स आपको बताईए ऐसे मजदार वीडियो देखने के लिए आप हमाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और वीडियो को लाइक कर लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग खतम बाइबाई